Welcome to my journey of 180 days on board a gas tanker. So इस वीडियो में मैं आप लोगों को अपनी जर्नी के बारे में बताने वाला हूँ जो 180 days on board a gas tanker थी। तो शुरुआत मेरी जो होती है वो होती है चंडीगढ़ से, और चंडीगढ़ से मुझे मिलता है शिप अलॉटमेंट, मुझे ज्वाइन करना होता है पनामा में। पर पनामा में जाने से पहले अभी फैमिली को गुड बाय तो करना ही है, तो फैमिली को हम लोग गुड बाय करते हैं और मैं निकल जाता हूँ चंडीगढ़ से दिल्ली। दिल्ली से मेरी फ़्लाइट होती है पनामा के लिए, but due to some issues in airport, paper works का इशू होने के कारण मैं वेसल को ज्वाइन नहीं कर पाता हूँ, मैं दिल्ली से निकल ही नहीं पाता हूँ। सो, उदास होके, फ्रस्ट्रेट होके मैंने डिसाइड करता हूँ कि चलो यार Mumbai चलते हैं। Mumbai मेरे पेरेंट्स होते हैं, उनके पास चला जाता हूँ मैं। सो, अगेन मुझे दूसरा शिप अलॉट होता है, और दूसरा शिप जो अलॉट होता है वो भी पनामा सिटी से ही अलॉट होता है। फैमिली को मैं फिर से गुड बाय करता हूँ और मैं चल देता हूँ Mumbai से पनामा। हम लोग पहुँचते हैं पनामा में और वहाँ से बाय बोट निकल जाते हैं शिप में। अभी ये जो जर्नी थी अराउंड 20 या 30 मिनट की थी, तो कोई टेंशन नहीं थी। पर जैसे ही हम शिप में पहुँचते हैं हम देखते हैं ह्यूज शिप, LPG कैरियर। खुशी का एहसास, मिक्स फीलिंग, डर भी होता है क्योंकि मेरी first time third engineer promotion थी और I have to show myself, I have to prove myself. अभी जैसे ही शिप में पहुंचते हैं तो जेट लैग्ड होते हैं, टायर्ड होते हैं और हालत खस्ता होती है, बट अभी समय और जहाज़ किसी के लिए नहीं रुकता, तो चलते हैं। हम लोगों को पता लगता है कि हमारा जो शिप है वो जा रहा होता है पनामा से ह्यूस्टन, यूएसए की तरफ जा रहा होता है। तो उस बीच मैं अपने आप को इंजन रूम से फैमिलाइज करवाता हूँ, अपनी जो मशीनरीज है मेरे अंडर जो आती है उससे फैमिलाइज करता हूँ, क्या क्या इश्यूज़ है मशीनरीज में वो देखता हूँ, स्पेयर पार्ट्स कौन कौन से अवेलेबल हैं और कौन कौन से मुझे चाहिए वो फैमिलाइज करता हूँ। और उसी बीच मैं लोगों से भी काफ़ी इंटरेक्ट करता हूँ, जैसे कि मेरे सीनियर्स, मेरे सुपर सीनियर्स। अभी मेरे ये क्वालिटी है कि मैं जो हूँ लोगों से इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा करता हूँ, दोस्ती बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। उसी बीच जो है मेरा ना इंजन रूम में बहुत काम होता है, जैसे कि बॉयलर क्लीनिंग हो गया, जनरेटर पर मेंटेनेंस वर्क हो गया, और ये हम लोग करते जाते हैं। फिर ह्यूस्टन में हम लोग लोड करते हैं अपना कार्गो, और उसके बाद हमें पता लगता है कि हम लोग को इजिप्ट जाना है। तो ह्यूस्टन से इजिप्ट जाने की जो जर्नी में मैं और भी काफ़ी काम अपने करता हूँ, जैसे कि बड़े-बड़े काम जनरेटर्स पे, fuel injector overhaul, fuel injector change over, फिर टर्बो चार्जर ओवरऑल, फिर अभी ऑनलाइन मेरा सिलेंडर हेड भी बचा होता है नंबर तीन जनरेटर का, क्योंकि मैं जो हूँ इंचार्ज हूँ जनरेटर्स का और बॉयलर्स का मेनली, तो वो सब मैं इंजन रूम में आ, करते रहते हैं हम लोग काम।
अभी जैसे ही हम लोग इजिप्ट पहुंचते हैं तो गर्मी बहुत बढ़ जाती है, क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर बहुत हाई रहता है ऑलमोस्ट। और गर्मी में काम करना मतलब कि आपको समझ में आ रहा होगा, और स्पेशली इंजन रूम में तो और ज़्यादा गर्मी बढ़ जाती है। बट उसी बीच हम लोग को एक पार्टी मिलती है, बहुत शानदार, बहुत मज़ेदार, और वो हम लोग पार्टी बहुत ज़्यादा इन्जॉय करते हैं बिकॉज़ हमारा जो कैप्टन होते हैं वो अलग ही लेवल की पार्टी दे रहे होते हैं। पार्टी होना वो भी GAS TANKER में एक बहुत बड़ी बात है अपने में, और हम लोग वो सब एंजॉय करते हैं। फिर हम लोग इजिप्ट से इजिप्ट पहुंचते हैं। वहाँ से हम लोग का इजिप्ट से एनसुकना से यानबू का जो सफ़र होता है वो दो बार होता है। मतलब हम लोग पहले इजिप्ट से यानबू जाते हैं, फिर से यानबू से इजिप्ट आते हैं, फिर इजिप्ट से यानबू जाते हैं। ऐसे करते करते हमारे दो महीने जो है वो ऑलमोस्ट निकल जाते हैं, मतलब मेरे टोटल तीन महीने निकल जाते हैं। हमको बीच में एंकरेज भी मिल जाता है, तो मेरे को समय मिल जाता है कि हम लोग काफ़ी अपना काम कर ले। जैसे कि मेरा टर्बो चार्जर ओवरऑल्स बाकी थे तो मैंने वो टर्बो चार्जर ओवरऑल्स दो जनरेटर के शायद मैंने किए हैं। आ, फिर हम लोग सऊदी से निकलते हैं। नेक्स्ट डेस्टिनेशन होती है डिस्चार्ज की चाइना। और चाइना जाना मतलब आप लोग को समझ में आ रहा है कोविड के टाइम में वहाँ पर बहुत प्रोटोकॉल्स जो हैं वो फॉलो होते हैं। चाइना के बीच में जैसे हम लोग चाइना पहुंचने वाले होते हैं उसके बीच में शिप्स में बहुत इश्यूज आने लगते हैं। लाइक मैं एक्चुअली इसको खुल के नहीं बता सकता सोशल मीडिया पे, बट काफ़ी इश्यूज होते हैं, उसकी वजह से मैं उतना अच्छे से फील नहीं कर पाता हूँ। तो फिर सोशल मीडिया और वीडियो बनाना मैं बंद कर देता हूँ। बट कोई नहीं, सफ़र चलता रहता है जैसा का है। और चाइना से फिर हम लोग नेक्स्ट डेस्टिनेशन होती है हमारी रस लफान की, और काफ़ी लंबा वॉयज होता है। और लकीली हमको और एक पार्टी मिल जाती है। और जैसी पार्टी का नाम सुनता हूँ मैं तो भाई एकदम हाइपर एक्टिवेट हो जाता हूँ, क्योंकि I love fun on board. क्योंकि हम लोग ऑलमोस्ट सेलर्स सी फेयर्स जो हैं वो इतना काम करते हैं जहाज़ पे, छः छः महीने गुजार गुजार देते हैं। तो पार्टी मिलना मतलब रिफ़्रेशिंग है, मस्ती करो मस्ती करो और लोगों से मिलो, बातचीत करो। अभी चाइना के बाद हम लोग जैसे हम लोग रस लफान पहुंचते हैं तो मेरे almost four and half five months हो चुके होते हैं। तो आई वुड बी लाइक मैं जो हूँ वो अपने साइन ऑफ का ऑलमोस्ट <laughs> वेट कर रहा होता हूँ कि शायद कभी मिल जाए, देखते हैं नेक्स्ट वॉयज कौन सी है। तो नेक्स्ट वॉयज हमको मिलती है फिर से यूएसए की, और यूएसए की वॉयज मिलती है तो हम लोग को मालूम है हम लोग को पनामा कैनल से जाना है बीच में, और पनामा कैनल जो है वहाँ पर हमारा साइन ऑफ पक्का। बट जैसे ही हम लोग वॉयज कर रहे होते हैं हमको पता लगता है कि हमको साउथ कोरिया में कोई तो एक इंस्पेक्शन के लिए एंकरेज पे रुकना पड़ेगा, और हम लोग वो एंकरेज के लिए जो है वो रुकते हैं। और हम लोग को मालूम पड़ता है कि हम लोग का साइन ऑफ है। चार लोग होते हैं साइन ऑफ के लिए, जो चार लोग हम लोग एक साथ ज्वाइन किए थे वही चार लोग हम लोग साइन ऑफ करेंगे एक साथ। और मतलब ये एक सरप्राइज़ जैसी बात हो जाती है क्योंकि आप एक्सपेक्ट कुछ और कर रहे हो और पहले साइन ऑफ मिल जाए, बहुत ही रेयर और बहुत ही मज़ेदार होती है। तो हम लोग साउथ कोरिया में साइन ऑफ करते हैं और हमारे रिलीवर्स ऑन बोर्ड आते हैं। ज़्यादा समय नहीं मिलता है हमको अपना हैंड ओवर टेक ओवर करने का, बट जो भी है मज़ेदार है। और हम लोग जो है वो निकल जाते हैं साउथ कोरिया से। एक्चुअली हमारा एंकरेज बहुत लंबा होता है तो हम लोग को अराउंड दो घंटे लग जाते हैं बोट से जाते हुए कोरिया। फिर कोरिया से हम लोग को फ़्लाइट लेनी होती है Mumbai के लिए, as I am from Mumbai, और हम लोग फ़्लाइट लेते हैं Mumbai के लिए। और जैसे ही मैं वहाँ पर पहुँचता हूँ तो मेरे वेट कर रहे होते हैं मेरे फादर, मदर और मेरा भाई और मेरी वाइफ। देख के बहुत ही अच्छा लगता है, एक रिलीफ मिलता है और बहुत ही मज़ा आता है और कर देते हैं हम sign off. So this was my journey on board GAS TANKER. I hope आप लोग को बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करें और नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you so much guys.